तो दोस्तों अभी हम जा रहे हैं सो नदी सोसा जो कि यहां से लगवग दस किलो मिटर के दूरी पर है और यह सफारी से ही जा रहे हैं अब लोग है अब लोग आगे पैठी है अम पीज़े पढ़ रहा है अब लोग और आज है चार जन्वारी तो बुद्वार नहीं मंगलवार अज मंगलवार है ना यह रहे हैं वेकुल बाभू बॉड़ी जी आज की ब्लॉग शुरू करते हैं और आज तो हमें सोर नदी भी जाना है थोड़ा सा वहां पे काम है तो आज की सुरुवार करते हैं ब्लॉग में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए तो दोस्तों आज यहां गाउं में बहुत जोड़दार गोहरा पड़ रहा है आप देख सकते हैं क्या द्रिश है मैंने 20 से 25 मिटर के हो दो में आप आप देखे इस पीन पाव किया अच्छे में तो गाय सारही गारा बज गया और निकल रहे हैं लग सोन नदी की ओर अगसा परिवार जा रहे हैं सजी कोई ठीडा देर हूं मिलते हैं फिर सोन नदी में और वहां के नजारे कुछ दिखाता हूँ सो दोस्तों अभी हम जा रहे हैं सो नदीश सोसा जो कि यहां से लगवग दस किलो मिटर की दूरी पर है और यह सफारी है सफारी से ही जा रहे है अब लोग अब लोग आगे यह न भी यहां पर रुके हैं थोड़ा सा चाह वागरा पीने के लिए लग है छटों जी है सामने यही सफारी से जा रहे हैं वग मुझे दोस्तों अभी थोड़ा सा रुके हैं लग चाह वगरा पीने के लिए कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि 10 बच गया है लेकिन अभी कितना कोहरा मौजूद है और बाहर में आपको पिकरा होगा कि दोस्तों आचुके हैं हम लोग अभी सोन नदी के किनारे दर नदी है और यहां पर थोड़ा सा पूजा पार्ट होगा उसके बाद फिर वापस जाएंगे इधर देख लीजी साहार है और यह साहार का मंदीर है इधर जो नदी है घर क्या दू बनाएंगे तो चली नहाते द आते हैं उसके बाद फिर मिलते हैं ज़रे क्याद में बनाएंगे चुके हैं अभी हम लोग साहार सोन नदी के किनारे यहां सोन नदी है बालू यहां का बहुत पतला-पतला होता है देख सकते हैं और इधर सुर्य मंदिर है और वह जो पूल देख रहे हैं वह काफी लंबा जो की अर्वल जिला को आरा जिला से ज़रोरती है यह पूल ना को पहले नहीं होता था त्योगहां पर लोग नाओ नाया करते थे समय जो यहां का रासला था हो बहुत मुश्किल हुआ गलता था लिगन पूल बनने के बाद लापी सुइधा हो गया है और बहुत ही ज्याद यहां पर सहुलियत हो गया है लोगों को एक जगा से दूसरे जगा तक जाने के लिए सो दोस्तों यह है आरा भोजबो जिले का सोन नदी और यह साहर में मौझोद है जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रेट में इसमें आदा से ज्यादा पुरा आपको बालो भरा हुआ मिलेगा और यहां पर लोग छट पूजा में बहुत अच्छी कासी बीड़ होती है और अभी बारिस में पानी कम है लेकिन बारिस के सिजन में यह काफी रौत रूपधारन कर लेता है यहां पर जो काम होना का हो गया है अधार फिट हो गया हूं जापाट हो गयरा कर लिया हूं अब निकलूंगा अब गाहों पे जबरेवीच आ गये हमारे मौसेरा भाई चोटू पान्दे फिसोटू पाटक ना किया चोटू पाटक सब्सक्राइब करने बोल दो बोलो लाइक करें यहां करें हैं हमारा मौसिरा भाई चोटू और यह सब्क्राइब इंजीनियर इंफोसिस में कमपनी में है और बहुत जल्दी इसका वी नया चैनल आएगा तो बोल दो सपोर्ट करें हमको प्लीज सब्सक्राइब करें शेयर करें कमेंट करें और सपोर्ट तो यह है वे आरा डिस्रेक्ट का सहार मार्केट इंडियों बोह चुके हैं और यहां देख सकते हैं यह कुलड वाली चाय है अर इधर आपका देशी आख जल रहा है यह मैं इंडिया है और हम लोग आ गयते हैं वहाँ से काम करके लगवाँ आदा गटा हो रहा आदा गटा है तो अब यह क्रेप गाड़ी गया है लोगों को लेके और फिर गाड़ी रिटान आएगा फिर हम लोग जाएंगे साफारी से तो चलिए बस और चाहिपी के थोड़ी तेर में निकलेंगे अजर में दिया है जैसा कि मैंने आपको पेले भी व्लॉग में दिखाया है अब ही है थोड़ा से सौप में और कुछ सामान होगे रख परचेजिंग चल रही है अधर भईया लोग वेटे में हैं और आपका कु जाए साथ बजए ही गाउं पहुच गयते हैं और यह मेरा मेरा भाइ है सुमित हलोगों सुमित करने बोल दो और इनसे तो आप लोगोंने कल मिलाई था यह पुल बाभू है बगीना तो हम लोग एक्शुली साड़े साथ में यहां पहुच गयते और अभी जी जाजी लोग रहो गया है बस थोड़ी देर में फिर हंगर सोने जाएंगे So guys time हो गया सारे दस और समय हो गया इस ब्लॉग गुइंट करने का और आज काफी रस रहा आज सोन दी गया और वहाँ पर जल वगएरा देना तो पूजा वगएरा हुआ तो अब समय होगे इस ब्लॉग को इंट करने का तो अगर आपको इस ब्लॉग पसंद आया हो तो इस ब्लॉग को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार वीडियो देखने आया हैं तो सब्सक्राइब कर जरूर कर ये चैनल को कि मुझे सपोर्ट मिल सके और मैं अच्छे अच्छे ब्लॉग लाश भूँ चली कल मिलते हैं फिर से एक नए ब्लॉग में तब तक के लिए गुड़ नाइट टेक केर बाई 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 जाए